कल का मैच देखने में मतलब कि समझिए हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री कल क्रिएट हो गई। कल जो है T20 match में दोबारा जो है सुपर ओवर देखने के लिए मिला और हम जो है मतलब कि मैच देख नहीं रहे थे, मतलब कि लास्ट ओवर बचा था या कुछ 4 या 5 बॉल बचा था, ऐसा स्थिति था कि अफगानिस्तान को जो है 12 या 15 रन बनाना था उस ओवर में 17 रन के आसपास। और जो है मुकेश कुमार जो है बॉलिंग कर रहे थे, तो मुकेश कुमार को लगभग जो है 17 रन 16 रन पड़ गया और जो है 17 रन 1 रन से कमी रह गया, तो उसमें मैच जो है ड्रॉ हो गया। मैच ड्रॉ हो गया तो सभी सोचा अब जो है सुपर ओवर होगा, सुपर ओवर होगा तो आसानी से जो इंडिया या अफगानिस्तान जो जीतने का रहेगा आराम से जीत जाएगा। तो सुपर ओवर हुआ तो सुपर ओवर हुआ तो सुपर ओवर का भी सुपर ओवर हो गया कल का मैच। तो मतलब कि सोचे थे मतलब तुरंत मैच खत्म हो जाएगा, लेकिन ख़त्म होते होते लगभग जो है 11:45 के आसपास, 12 के आसपास समझिए बज गया था। लगभग 10:30 से स्टार्ट किए थे, लगभग जो है 1.5 घंटा के आसपास मैच लंबा चला गया सुपर ओवर के कारण।
Just looking out the window, I get the feeling that Kohli's right foot might have touched the advertising as his ball was on the hand, as his hand was on the ball.
2 सुपर ओवर हुआ, उसमें जो है सुपर बहुत इंटरेस्टिंग लगा मैच देखने में कल, मतलब कि ऐसा मैच आज तक नहीं देखे थे। मतलब कि कितना भी आप मैच सोच सकते हैं, लेकिन कल के जैसा जो है देखने के लिए मैच आप सोच नहीं सकते।
Terrific effort.
मतलब यदि देखे होंगे, यदि नहीं देखे तो हाईलाइट्स, यदि मैच आप नहीं देखे होंगे तो मतलब जो है फिर से देख लीजिएगा, हाईलाइट्स नहीं देखें तो मतलब कि मज़ा आ जाएगा पूरा देख के। उतना तो मज़ा नहीं आएगा जिस तरह लाइव देखने में आया था, तो हाईलाइट्स कम से कम देख लीजिएगा कैसा क्या हुआ। तो उसकी बात करें तो शर्मा जो है 2 बार से 2 मैच से जो डक पे आउट हो रहे थे, 0 पे आउट हो रहे थे, तो उनका कोई परफॉर्मेंस नहीं चल रहा था। कल जो है मतलब समझिए एक तरह से विराट कोहली आउट हो गए, यशस्वी जायसवाल, शिवम दुबे, मतलब सभी जो है 4 रन 5 रन ऐसे करके जो है सभी बना के पूरी तरह से आउट हो गए। तो सबको लगा कि मैच जो है बुरी तरह से हारेगी टीम इंडिया। और रोहित शर्मा का परफॉर्म अच्छा नहीं चल रहा था, तो रोहित शर्मा पे किसी को बिलीव या भरोसा नहीं था कि वो अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, देखने के लिए उनके द्वारा मिलेगा। लेकिन जो है कल रोहित शर्मा का फॉर्म 8 छक्का लगाए, जिनमें उन्होंने 121 रन का पूरा तरह से मतलब शतकीय पारी, 5वां शतक था T20 में उनका। इतना Amazing performance, मतलब कि हिटमैन जो है सच में हिटमैन है।
Just looking out the window, I get the feeling that Kohli's right foot might have touched the advertising as his ball was on the hand, as his hand was on the ball.
और जो है कल run बनाते हैं तो मतलब कि दोनों match का जो है अकेला एक साथ एक मैच में मतलब कि उसको रिकवर कर लिया और पूरी तरह से कल कप्तानी पारी देखने के लिए मिला।
Terrific effort.
इसीलिए रोहित शर्मा का फैन हम भी हैं कि मतलब कि लगाते हैं तो एक साथ 300 रन लगा देते हैं, मतलब कि ऐसा कुछ देखने के लिए मिला, तो मतलब कुछ हट के हैं, इसलिए हिटमैन है। रिंकू सिंह का भी लाजवाब परफॉर्मेंस देखने के लिए मिला। रिंकू सिंह ने भी 65 रन का लाजवाब शानदार पारी खेले और जो है मतलब कि इतना Amazing परफॉर्मेंस, इतना लाजवाब परफॉर्मेंस देखने के लिए मिला, मतलब सोच नहीं सकते उनके द्वारा। वैसे रोहित शर्मा और जो है रिंकू सिंह इतना उनके दोनों प्लेयर्स के वजह से ही इंडिया जो है 212 रन का टारगेट अचीव कर पाया। जो है अफगानिस्तान के सामने जो है टारगेट रखा, जो है 212 रन का टारगेट अफगानिस्तान के सामने। तो अफगानिस्तान की तरफ से भी लाजवाब बैटिंग देखने के लिए मिला। जो है उन्होंने जो मतलब 211 रन का टारगेट अचीव कर लिया था, लेकिन जो है 1 रन की वजह से जो है मैच ड्रॉ हो गया और जिसके कारण जो है 2 सुपर ओवर जो है कल देखने के लिए मिला। सुपर ओवर से रिलेटेड जो है हम next video, अगला वीडियो बनाएंगे आपके लिए।
Just looking out the window, I get the feeling that Kohli's right foot might have touched the advertising as his
इसमें जो है इस मैच जो है सुपर ओवर से जो पहले घटित हुआ उसके बारे में बता दें।